देखो करा कोटी जी कैसे हमारे उतर रहा है कैसे उतरना हुआ देखो इस टेफ्स देखो कैसे डाल रहे हैं अब इससे पीछे की और तन्ना पड़ रहा है सेंटर आप ग्रेवटी मेंटेन करने के लिए चड़ाई में तो आगे की और जुख जाते हैं अब उतरते समय पीछे की और क्यों सर जिससे सेंटर आप ग्रेवटी बनी रहे हैं आदमी गिरे ना थोड़ा बहुत साइं क्या तो क्या फाइदा होता उपर जाके बताओ अब जो चीज हमें यहां से दिख गई थी यहां से जो चीज दिखी थी वही चीज वहां जाते आते बंद हो गई पूरा बादल का बादल आ गया कोई फाइदा नहीं था आओर उपर जाके यह तो यह है कि चार बजे पांच बजे उट जाओ ट्रैकिंग में यही है कि चार बजे उटके चल दो और जितना सबेरे आप जाओगे उतना बड़ियां होगा यहां का मैं TRC का आपको बता देता हूँ क्या रेट है अगर आप TRC में रुकना चाहते हैं तो यहां पर टेंट अव लेबल है टेंट की कोस्ट क्या है आपने पता किया था 1200 रुपए है उसमें तीन चार लोग आप अब रुक सकते हो चार लोगों के लिए है 1200 रुपए में हां खाना थोड़ा मैंगा है मलब जो नीचे आप खाना खाओगे उससे जश्ट डबल है 120 रुपए की एक प्लेट सबजी है 120 रुपए की एक प्लेट दाल है 60 रुपए का एक मैगी है मलब जो 10-12 रुपए का मैगी है वो बन बना करके आपको 60 रुपए का मिलेगा 15 रुपीज पर रोटी 15 रुपए की एक चपाती है अलब रोटी और पकोड़ा अगर आपको पनीर पकोड़ा नीचे 100 का मिल रहा होगा ते यहां 200 का मिलेगा और मटन एक पलेट मटन का रेट है 500 रुपए मटन भी नहीं चिकन था ओ नहीं मटन बोल रहा था अब जो भी यह मटन चिकन जो भी खिलाता है 500 रुपए पलेट मटन चिकन जो भी देता है और उसमें 12 पीस होगे तो महँगा तो है आपको सस्ता पढ़ेगा जब आप HDM हो जाएंगे हाँ अगर आप अधिकारी वर्ग से आता है DM है HDM है SP है DSP है कोतवाल है कोई बड़े अधिकारी है प्रशासनिक विभाग में सरकारी विभाग सरकारी में भी प्रशासनिक वलब DM SDM तहसिलदार नायब तहसिलदार तो आप अपना कुट्ता ला सकते हैं तो वो सफ्री है सफ्री में हो जाएगा बाइटी यारसे में सफ्री में हो जाता है अगर आम आदमी है तो आप तोड़ा जेब को टाइट करके चलना ठीक है इसी के साथ हम नीचे उतरते हुए और लग रहा हम लोग आधा किलो मीटर आई गये हैं बातों ही बातों में आप लोग वीडियो देखते रही है कि बड़ी मेहनत हो रही है और इतना मेहनत तो अपने वीडियो बनाने कभी आज तक नहीं कर रहा था और वीडियो अगर आप लोग देखते हैं तो सब्सक्राइब तो जरूर कर देना वाई क्योंकि सब्सक्राइब आप करेंगे तो थोड़ा सा मेरा जो मेहनत हो रही है उसमें लगेगा कि हाँ पैसा वसूल है मेहनत जो है उसकी वैलू ही इंपोर्टेंस हो गई है चलो जो भी है जंगल भयानक है खतरनाक है रात में कोई आता नहीं है दिन दिन में लोग लाते हैं इसमें क्योंकि इसमें जंगली जानवर भी है आते होत भरपूर गरम कपड़े लेके आना जैकेट सैकेड लेके आना विंची तरुटर खाने पीने का सब समाल लेके आना क्योंकि 5 वाला बिस्कृट 10 का 10 वाला 20 का 100 वाला दोसों को मिलेगा जो भी खाओ पीओगे सब डबल रेट के मिलेंगे है वो सकता तिन गुना रेट के भी हो अरे दसका बिसकृट 20 का बोला तो अभी तो है डबल तो हुए तो ठीक है बुरा नहीं है हम इसके नहीं कह रहे हैं कि बुराई कर रहा है क्योंकि यह जो पैदल चलके जा रहे हो नहीं यह सब नीचे से आता है लो उसमें कंदे पे एक आदमी जो है वो नीचे से लेके उपर आता है मतला अगर आप प्लेंस के एक फैंची रेस्टाउन ने बैढ़े हो हां मलब फाइव इस्टार का जो मज़ा है नहीं वो जंगल जैसा है उसमें कोई अंतर नहीं है जंगल में टी आरसी में खाना खालिया टॉप मे टी आरसी में और फाइव इस्टार खाना दोनों बराबर है पैर समल नहीं रहा भाई पैर टिका टिका के चलना पूड़ रहा है मुझा बहुत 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 लग गई है उतरते उतरते जाएं डाउन हील पे चलते चलते इसलिए लोग खाना सुरू करते हैं कुछ खाना तो है नहीं हमारे पास एपल एक मिला पंडिजी का दिया हुआ वह इस था रहा है थोड़ी से अनर्जी में जाए क्योंकि हम लोग कीड़े माकोड़े तो खानी सकते महन वर कुछ असर हुआ है कि मिल गए तुरंट अब एक दिन कुछ बत दो अब कुस्ता भी तो दूसरे जिन चाहिए चलो वीडियो का एंड करते हैं धेर सारा लाइक सब्सक्राइब देना भाई करते हैं